SHAMBHU कुमार सिंह और आप देख रहे हैं NATIONAL DASTAK। <clears throat> जो supreme court का जो फैसला है, जिसमें एक जज राव मतलब ब्राह्मण है, दूसरा गुप्ता है, इन दो जजों की बेंच ने जो फैसला दिया है कि सम आरक्षण मौलिक अधिकार नहीं है, उसके खिलाफ प्रतिक्रिया आनी शुरू हो गई। दिलीप मंडल ने SOCIAL MEDIA पर कैंपेन शुरू किया है, ट्वीट कर रहे हैं, आप भी ट्वीट कीजिए। और वो कुछ सवाल उठा रहे हैं कि जिस संविधान आरक्षण की वजह से S C S T O B C के लोगों को आरक्षण मिलता है, वो मंदिर में जाके चढ़ावा चढ़ाते हैं। मैं फिर कह रहा हूँ, Arvind Kejriwal को आपने वोट दिया है ना, एस सी एस टी के लोग वो वोटर टर्नआउट पर नहीं बोलेंगे, गार्गी पर बोलेंगे, लेकिन वो आपके आरक्षण पर नहीं बोलेंगे, संजय सिंह नहीं बोलेंगे। Tejashwi Yadav ने पहला कमेंट किया है ट्विटर पर, आरक्षण के खिलाफ खड़े हुए हैं, भारत बंद कहा है उन्होंने कि बंद कर देंगे। आ, आपको बता दें chirag paswan का ट्वीट आ गया है। अब मैं इस लगातार नेताओं पर रखूंगा अपडेट और आपको दूंगा। मैं फिर कह रहा हूँ, मुस्लिम समाज के लोगों को अब खड़ा होना होगा। N R P, N, N, N R C, C A की लड़ाई तो शायद चलेगी ही, S C S T O B C के लोगों को अब खड़ा होना पड़ेगा। अब मुस्लिम समाज को तय करना है कि वो किसके साथ जाएंगे। S C S T O B C के लोग उनके साथ खड़े थे। प्रकाश अंबेडकर ने भारत बंद किया था, बामन मेश्राम ने भारत बंद किया था, रामविलास जी ने भी सवाल उठाए थे, तेजस्वी ने भी सवाल उठाए थे, अखिलेश ने भी सवाल उठाए थे, स्टालिन ने भी सवाल उठाए थे। तो जितने S C S T O B C के नेता हैं वो सबने सवाल उठाए थे, उनके साथ खड़े थे। अब मुस्लिम समाज को तय करना है कि वो इस मुद्दे पर है कि नहीं। कन्हैया आपके इस आंदोलन में नहीं शामिल होगा, वो सिर्फ हिंदू मुस्लिम का आंदोलन होगा। जितने सेकुलर लेफ्ट अपने आप को कहते हैं वो Reservation के मुद्दे पर गौण रहेंगे, उन पर नज़र बनाए रखें कि क्या वो बोलते हैं या नहीं बोलते हैं। तो आपको मुझे, मुझे पूरी उम्मीद है S C S T O B C minority के नेता को ही बोलना पड़ेगा। और मैं नज़र रख रहा हूँ एक सौ इकतीस जो एस सी एस टी के रिजर्व सांसद हैं लोकसभा राज्यसभा में, वो क्या बोल रहे हैं उन पर भी देखना पड़ेगा। और उसके बाद मैं बता दूं कि कन्हैया का ट्वीट अभी तक नहीं आया है। वो सिर्फ हिंदू मुस्लिम का जब मुद्दा होगा तभी वो नेता बनते हैं, जब रोजी रोटी का मुद्दा होगा तो वो नेता नहीं बनेंगे, या वो ट्वीट करते हैं कि नहीं करते हैं वो देखने वाली बात होगी। chirag paswan का ट्वीट आया है, तेजस्वी का ट्वीट आया है, दिलीप मंडल लगातार इसको हैशटैग कर रहे हैं, ट्वीट कर रहे हैं। तो आप भी नज़र बनाए रखिए, मैं भी नज़र बनाए रख रहा हूँ। बीएसपी सुप्रीमो के ट्वीट पर मेरी नज़र है, वो कब ट्वीट करती हैं उनको भी देखना पड़ेगा, वो करेंगी, मैं जानता हूँ वो बहुत ही आरक्षण को लेकर बहुत सेंसिटिव है। चंद्रशेखर रावण को करना होगा, तो धीरे धीरे ये फैल रही है। ये, अ, udit raj ने कल कांग्रेस दफ्तर जाकर एक बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। कांग्रेस इस पर क्या रणनीति है वो भी देखना लाजमी होगा। लेकिन कल उन्होंने एक बड़ी पीसी की थी कांग्रेस हेडक्वार्टर में, जो फैसला आया है supreme court का। तो दो जजों की बेंच है, मैं फिर कह रहा हूँ supreme court में आरक्षण की लड़ाई लड़नी पड़ेगी। अब साफ हो गया है कि सिर्फ आरक्षण ही नहीं लड़नी पड़ेगी। अ, तेजस्वी ने लिखा है जो आरक्षण को हाथ लगाएगा वो जल जाएगा, भारत बंद करेंगे। chirag paswan ने लिखा है कि supreme court के फैसले के खिलाफ केंद्र सरकार जल्दी से हस्तक्षेप करे, संसद में बिल लाए।
और उसको fundamental राइट्स में डाले। तो देखिए किस तरह का घालमेल हो रहा है। सत्ताईस परसेंट Reservation के खिलाफ तमाम इस देश के high court, supreme court ban कर देता है, लेकिन जब इकोनॉमिक वीकर सेक्शन के नाम पर दस परसेंट आरक्षण दिया जाता है तो उसको बैन नहीं करता है, जबकि वो संविधान का सीधा सीधा उल्लंघन है। संविधान में सिर्फ तीन ही आरक्षण के आधार हैं, अनटचेबिलिटी अछूत, जिसके साथ अनटचेबिलिटी हुआ है, अछूतपन का व्यवहार हुआ है, या शैक्षिक पिछड़ापन, जिनका एजुकेशनली बैकवर्डनेस है, जो पटेलों का भी है, गुर्जरों का भी है, जाटों का भी है, और सामाजिक पिछड़ापन उन तमाम लोगों का जो सामाजिक रूप से पिछड़े हुए हैं, शैक्षणिक रूप से पिछड़े हुए हैं। इसमें गरीबी का कोई लेना देना नहीं है आरक्षण का। ये ये डाइवर्सिटी है, ये भागीदारी का सवाल है। और इस देश में संतानवे परसेंट पदों पर जो है वो तीन परसेंट लोग कुंडली मार के बैठे हुए हैं, वो सबको बेवकूफ़ बना रहे हैं। उनको भी पहचानने की ज़रूरत है। इस देश में जो कास्ट सिस्टम है उसको ख़त्म करने की ज़रूरत है। इस देश में जो संविधान है उसको लागू करने की ज़रूरत है। और संविधान जो है वो उसमें लिखा हुआ है S C S T O B C minority, लेकिन जो लोग आरक्षण के खिलाफ फैसला दे रहे हैं, चाहे वो कोई भी सिस्टम हो, वो मनुस्मृति के पक्ष में है, जो जो जाति व्यवस्था को अछूत को व्यवस्थित करता है। तो S C S T O B C ये जातिवाद नहीं है, ये जातिवाद का काट है, जबकि जातिवाद जो है वो जज कर रहे हैं, supreme court कर रहा है। तो इस पर प्रतिक्रिया आने लगी है। मैं लगातार आज दिन भर आपसे रूबरू होता रहूँगा। आप लोग की प्रतिक्रिया बहुत ज़रूरी है। सोचिए, ये आपको टेस्ट कर रहे हैं, दिलीप मंडल ने सही लिखा है कि आपको टेस्ट कर रहे हैं। पहले इन्होंने S C S T act ख़त्म किया, आपने आंदोलन किया, इन्होंने फिर ये स्टोर किया। उसके बाद इन्होंने थर्टीन पॉइंट रोस्टर ख़त्म किया था, आपने आंदोलन किया, इन्होंने फिर रिस्टोर किया। इन्होंने हमारे संत शिरोमणि रविदास जी महाराज की ज़मीन छीन ली, आपने आंदोलन किया, फिर वो ज़मीन देने के लिए तैयार हो गए। अब इन्होंने आरक्षण खत्म किया। मुझे लगता है S C S T O B C minority के जनता तो सड़क पर आगे ही, नेता पर भी नज़र रखिए कि वो कौन सड़क पर आ रहे हैं और ये आपको बार बार टेस्ट कर रहे हैं। अगर इस टेस्ट में आप सफल होते हैं तभी संविधान बचेगा। मैं S C S T O B C minority कहना चाह रहा हूँ, N R C N P R के साथ साथ इस लड़ाई को अब और सड़क पर तेज करनी पड़ेगी। आप लोग की क्या प्रतिक्रिया है, इसका क्या सोल्यूशन है, अपनी वीडियो हमें जरूर भेजिए। मेरा नंबर है nine nine one one zero three one zero six five. दो दो मिनट का वीडियो आप लोग मुझे बना के व्हाट्सअप कीजिए इसी नंबर पर। मेरा नंबर है nine nine one one zero three one zero six five और उस पर आप, आप मुझे कॉल मत कीजिएगा, मैं आप लोगों से गुजारिश कर रहा हूँ। इस व्हाट्सअप पर आप अपना वीडियो बनाइए कि आरक्षण खत्म होने पर आपकी क्या राय है। आपके वीडियो को नेशनल दस्तक पर जगह दी जाएगी। मेरा नंबर है nine nine one one zero three one zero six five. Call मत कीजिएगा, दो दो मिनट का वीडियो भेजिए। शुक्रिया।
नेशनल दस्तक की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।